नमस्कार दोस्तों, welcome to direction study point, मैं हूं सौरभ शुक्ला। देखिए, जो आज यूपी ट्रिपल एस सी की van daroga की परीक्षा हुई है, उसमें हम van daroga के सारे जो है सौ प्रश्न का जो है सॉल्यूशन देने वाले हैं। तो ये हमारा पार्ट वन होने वाला है, तो वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा। सारे प्रश्न जो हमसे आपको जो है सही से बताने का प्रयास करेंगे, ताकि आप जो है सारे प्रश्न का जो है आप उत्तर जो है मिला सकें। तो वीडियो में जरूर अंत तक बने रहेगा। देखिए, हमने जो है सबसे क्वेश्चन का आंसर काफ़ी ढूंढा है, फिर उसके बाद हमने इसका आंसर बनाया है, इसलिए सारे आंसर जो है आपको सही देखने को मिलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी का मूल उद्देश्य नहीं है। देखिए, आज का पूछा हुआ पेपर है, आप सभी को पता होगा, तो जिसने भी एग्जाम दिया है वो ज़रूर मिला लेगा। तो राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठानवे का मूल उद्देश्य नहीं है। देखिए, वैकल्पिक राष्ट्रीय आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वनों की उत्पादकता बढ़ाना ये सही है। वन उपज के कुशल उपयोग को प्रोत्साहित करना और लकड़ी के प्रतिस्थापन को अधिकतम करना ये भी सही है। ग्रामीण और जनजातीय आबादी की ईंधन लकड़ी, चारा, लघु वनोपज और छोटी इमारती लकड़ी की आवश्यकता को पूरा करना ये भी सही है। राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों और तटीय क्षेत्रों में रेत के टीलों की विस्तार की जांच करना, देखिए ये गलत है। तो मूल उद्देश्य कौन सा नहीं है उन्नीस सौ अट्ठासी के वन, वन, वन नीति का, तो ऑप्शन नंबर अगर डी लगाया आपने तो सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न पूछा गया है, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार राष्ट्रीय लक्ष्य होना चाहिए कि देश के कुल भूमि क्षेत्र का न्यूनतम कितना प्रतिशत जो है वन या वृक्षों से आच्छादित हो, तो एक तिहाई जो है वन से आच्छादित होनी चाहिए, तो one upon three option number D correct हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, पहली वन नीति भारत सरकार के, के ने के द्वारा जो है उन्नीस अक्टूबर के संकल्प पर अपनाई गई, द्वारा अपनाई गई। तो देखिए यहाँ पर भारत सरकार द्वारा यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये आज़ादी से पहले की भी इसमें काउंट करेंगे। तो उन्नीस अक्टूबर नाइनटीन एटीन नाइन्टी फोर हमारे यहाँ पर जो है सबसे पहले अपनाई गई, तो सी ऑप्शन अगर आपने लगाया तो सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न देखिए, गेहूं उगाने के लिए निम्न प्रकार की मिट्टी में से किस प्रकार की मिट्टी अच्छी है? तो गेहूं उगाने के लिए जो है आपका सही आंसर हो जाएगा केवल दोमट मिट्टी जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, दोमट मिट्टी ऑप्शन नंबर ए जो है सही होगा। पांचवा प्रश्न है, दूसरी राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना को किस वर्ष में अपनाया गया? तो पांचवें प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सन दो हज़ार दो में जो है दूसरी राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना को एक्शन प्लान जो था उसको अपनाया गया, दो हज़ार दो सही हो जाएगा। छठा प्रश्न है, तीसरी राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना उन सभी वन्य जीवों के संरक्षण में किसको अपनाती है जिनका पारिस्थितिक तंत्र और मानव जाति के लिए पारिस्थितिक मूल्य भले ही वे कहीं भी हों? तो छठे प्रश्न का आंसर हो जाएगा, देखिए एक दृष्टिकोण की बात कही गई है, तो यहाँ पर क्या होगा, परिदृश्य दृष्टिकोण यहाँ पर सही होगा। क्या होगा, परिदृश्य दृष्टिकोण, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, यानी कि लैंडस्केप अप्रोच जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए।
सातवां प्रश्न है, तीसरी राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना में कितने विषय हैं? तो जो तीसरी राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना, इसमें पाँच भाग थे और सत्रह विषय थे। कितने? सत्रह विषय। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा सातवें प्रश्न का। आठवां प्रश्न है, 2017 से 2031 के लिए भारत के राष्ट्रीय वन्यजीव एक्शन प्लान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पहला लिखा है कि यह तीसरी राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना है। दूसरा लिखा है कि इसके दस घटक हैं। देखिए इसके दस में इसके पाँच घटक हैं, तो ऑप्शन नंबर दो दूसरा हमारा गलत है क्योंकि पाँच घटक हैं, तो केवल एक जो है सही होगा, ऑप्शन नंबर ए। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों को उनके संबंधित स्थानों से मिलान करिए। तो देखिए केबुल लामजाओ तो आपको पता होगा कि ये मणिपुर में है, तो डी का जो चार सही सही हो जाएगा। सरिस्का कहाँ पर है? राजस्थान में, ये भी आपको पता होगा। कुद्रेमुख कर्नाटक में है और रायमोना राष्ट्रीय उद्यान असम में है, तो ये आपने बिल्कुल सही लगाया होगा। तो तीन एक दो चार जो है सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट हो जाएगा। देखिए हमने लगा दिया, केबुल लामजाओ आपका मणिपुर में है, सरिस्का राजस्थान में है, कुद्रेमुख कर्नाटक में है, तो इस प्रकार से आपका। और अगला कौन था? और रायमोना जो था वो आपका असम में था, तो चारों आपके सही हो जाएंगे। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान या पक्षी अभयारण्य हिमाचल प्रदेश में नहीं है? तो इंदर किला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है, खीर गंगा भी है और पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान भी है। दाचीगाम जो है यहाँ पर नहीं है हिमाचल प्रदेश में। दाचीगाम कहाँ पर है? ये जम्मू कश्मीर में है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान या वन्यजीव अभयारण्य संगाई एवं एल्ड के हिरण के लिए प्रसिद्ध है? तो जो केबुल लामजाओ उद्यान है मणिपुर का, जो कि लोकटक नदी पे झील पे बना हुआ है, तो ये के पास बना पे बना हुआ है, तो आपका ऑप्शन डी ये इसी के लिए फेमस है, संगाई एवं एल्ड के हिरण के लिए प्रसिद्ध है। ग्यारह नंबर का हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? C option. बारहवां प्रश्न है, केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने किस राष्ट्रीय उद्यान में चीता परिचय परियोजना की निगरानी के लिए कार्यदल गठन किया है? तो ये कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है, काफ़ी हाल ही में चर्चा में रहा था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न है, भारतीय वन अधिनियम 1927 के अनुसार भारत भारत सरकार की अनुमति के बिना आरक्षित वन में निम्नलिखित में से किसकी अनुमति नहीं? देखिए चराई की अनुमति नहीं है, अतिक्रमण की अनुमति नहीं है, शिकार की अनुमति नहीं है, तो इनमें से किसी की अनुमति नहीं। ऑप्शन नंबर डी हमारा तेरह नंबर का करेक्ट हो जाएगा। पंद्रहवां है, बेहाली आरक्षित वन निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? जो बेहाली आरक्षित वन है ये सही आंसर क्या हो जाएगा? ये आपका असम में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए असम अगर आपने लगाया तो आपका आंसर सही होगा। अगला प्रश्न देखिए पंद्रहवां, प्रोजेक्ट टाइगर के तहत केंद्र सरकार के साथ पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा संरक्षित है? तो पन्ना का नाम आते ही आपको पता होगा कि पन्ना मध्य प्रदेश में है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए सोलहवां, निम्नलिखित बायोस्फीयर रिजर्व उनको क्षेत्रों को उनके राज्यों के साथ सम्मिलित करिए। तो देखिए आपको पता होगा कि सिमलीपाल कहाँ पर है? उड़ीसा में है। नंदा देवी कहाँ पर है? नंदा देवी आपका उत्तराखंड में है। मानस कहाँ पर है? मानस असम में है। और देहांग कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। तो सोलह नंबर का ऑप्शन देखिए अगर हम देखें तो हमारे यहाँ पर सी जो है बिल्कुल सही मैच कर रहा है, ए का दो, बी का तीन, सी का वन और डी का चार जो है ऑप्शन नंबर सी सही है। सत्रहवां प्रश्न है, सामान्य सिद्धांत के अनुसार वन्य जीव संरक्षण रणनीति 2002 में प्रदान किए गए संरक्षित क्षेत्र के आसपास पारिस्थितिक संवेदन क्षेत्र की चौड़ाई कितनी तक जा सकती है? तो दस किलोमीटर तक जा सकती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सत्रह का सी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए अठारहवां प्रश्न, किस राज्य में कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के आसपास पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र स्थित है? तो सही आंसर हो जाएगा जो कांगेर घाटी है ये छत्तीसगढ़ में है। Option number C Chhattisgarh correct होगा। उन्नीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय उद्यानों और अभयारण्यों के आसपास पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित करने का उद्देश्य संरक्षित क्षेत्रों के लिए किसी प्रकार का आघात अवशोधक यानी कि अवरोधक यहाँ पर होना चाहिए था, बनाना था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अवशोधक यानी कि शॉक एब्जॉर्बर यानी कि के रूप में बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। बीसवां प्रश्न है, सही कथन का चयन करना है। तो पहला लिखा है कि पर्यावरण, इसे इसका हम आंसर देख लेना। तो बीस का देखिए इसमें पहला सही होगा, तीसरा सही होगा। तो बीस का पहला तीसरा का मतलब क्या है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सबसे बड़ा क्षेत्रवार टाइगर रिजर्व है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा इक्कीस का, तो नागार्जुन जो बांध है, नागार्जुन सागर श्रीशैलम जो है टाइगर रिजर्व है, ये क्षेत्रवार सबसे बड़ा है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगला है बाईसवां, निम्नलिखित में से कौन सा हाथी यानी कि एलिफेंट आरक्षित क्षेत्र केरल में स्थित नहीं है? तो देखिए पेरियार, अनामुडी और नीलांबुर यहाँ पर है। मयूरभंज कहाँ पर है? उड़ीसा में है, ये केरल में नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेईसवां, पिछले साल अगस्त 2023 में विश्व हाथी दिवस यानी कि वर्ल्ड एलिफेंट डे भारत में कहाँ पर मनाया गया? तो देखिए ये पेरियार अभ्यारण्य केरल में मनाया गया। तेईस का option number D Periyar correct होगा, थ्री ए गलत है, डी करेक्ट है। अगला है चौबीसवां, अब यहाँ पर सुमेलित करना है। देखिए पेज कहाँ पर है, पहले जो सबसे ईजी है पहले वो ढूंढ लीजिए। देखिए सबसे इसमें ध्यान से क्या रखना है, चौबीस नंबर क्वेश्चन में जो पेज है ये मध्य प्रदेश में भी है और महाराष्ट्र में भी है। तो पहले आप याद रखिए पेज को हम महाराष्ट्र अगर मान लें, क्योंकि सतपुड़ा भी महाराष्ट्र में है, मध्य प्रदेश में है, तो सतपुड़ा को आप मध्य प्रदेश में लगा दीजिए, पेज को महाराष्ट्र में लगा दीजिए। रामगढ़ विषधारी कहाँ पर है? राजस्थान में है। और रानीपुर कहाँ पर हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में। तो 24 नंबर का इस प्रकार से सही आंसर क्या हो जाएगा, आप मिलान कर लीजिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है बिल्कुल सही आएगा। ए का दो, बी का चार, सी का वन और डी का तीन। अगला प्रश्न है पच्चीसवां, इकोटोन शब्द का क्या अर्थ है? तो इकोटोन शब्द का अर्थ होता है दो जैविक समुदायों के बीच संक्रमण का क्षेत्र, उसे इकोटोन कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। छब्बीसवां देखिए, निम्नलिखित में से किस कारण से पारिस्थितिकी असंतुलन हो सकता है? तो ये हो सकता है ऑप्शन नंबर हमारा जो छब्बीसवां प्रश्न है इसका सी करेक्ट हो जाएगा, नई प्रजातियों के परिचय से। ऑप्शन नंबर सी जो है इसको आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, सत्ताईसवां, निम्नलिखित में से कौन सी खाद्य श्रृंखला मृत जैविक पदार्थ से शुरू होती है? तो सत्ताईस का सी हो जाएगा, अपरद जो है खाद्य श्रृंखला, सही आंसर हो जाएगा सी। अगला है, प्रेयरी और स्टेपीज क्या है? ये घास के मैदान है, सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला है उनतीसवां, भारतीय वन अधिनियम 1927 की कौन सी धारा वन बंदोबस्त अधिकारी की शक्तियों से संबंधित है? धारा आठ जो है शक्तियों से संबंधित है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट होगा। तीसवां प्रश्न है, भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस की कौन सी धारा वन बंदोबस्त अधिकारी द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड से संबंधित है? तो तीस नंबर का सही हो जाएगा, रिकॉर्ड जो है धारा तेरह यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, रिकॉर्ड से संबंधित है। अगला है इकतीसवां प्रश्न, वन उपज को भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस की धारा के तहत परिभाषित किया गया है। तो थर्टी वन क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धारा दो चार में जो है इसको अपनाया गया है। बत्तीसवां है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा बारह के अनुसार निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए मुख्य वन्य जीवन वार्डन ऐसे परमिट में निर्दिष्ट किसी भी जंगली जानवर का शिकार करने के लिए आदेश दे सकता है जब वैज्ञानिक अनुसंधान करना हो तब? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा बत्तीसवें का। तैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश ने कोप सत्ताईस सम्मेलन का आयोजन किया? तो ये बहुत ही प्रसिद्ध रहा था, करंट अफेयर क्वेश्चन है। कोप सत्ताईस जो है मिस्र में आयोजित किया गया था। चौंतीसवां प्रश्न है, 2030 तक जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का अंतर सरकारी पैनल वार्मिंग को लगभग कितने डिग्री तापमान में वृद्धि तक सीमित रखना चाहिए? तो 1.5 degree Celsius, option number C अगर आपने लगाया है तो चौंतीसवें का सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पैंतीसवां प्रश्न है, कोप सत्ताईस के दौरान सेनेगल के साथ निम्नलिखित में से किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय शुष्कता प्रतिरोध गठबंधन शुरू किया? तो ये स्पेन सही हो जाएगा। पैंतीसवें का सही आंसर क्या होगा? स्पेन यहाँ पर करेक्ट होगा। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत कथन है? तो देखिए पहला सही है, दूसरे में जो 250 गीगावाट है ये यहाँ पर आपका 500 होना चाहिए था, इसलिए दूसरा गलत है। तो 36 नंबर सही का आंसर हमारा क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पर जो बी केवल जो है हमारा दो गलत है, तो यहाँ पर क्या पता करना था कि इसमें से कौन सा गलत है, तो केवल दो गलत है, बाकी पहला और तीसरा। तो अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, 1927 में हस्ताक्षर किए गए निम्नलिखित में से किस प्रोटोकॉल में कार्बन को एक व्यापार योग्य वस्तु के रूप में मान्यता दी गई? तो देखिए ये इसमें थोड़ा सा डाउट रहेगा कि कोटो क्योटो प्रोटोकॉल तो 1998 में हुआ था, तो इस 1997 में हुआ था। देखिए इस क्वेश्चन को भी छोड़ रहे हैं, इसको बाद में देख लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं 38, कार्बन क्रेडिट के लिए एक स्वैच्छिक व्यापार प्रणाली के सामान्य मापदंड को लोकसभा 2022 में निम्नलिखित में से किस अधिनियम में पेश किया गया? तो ये ऊर्जा संरक्षण अधिनियम ऑप्शन नंबर बी के तहत जो पेश किया गया, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, भारत की पहली कार्बन रजिस्ट्री का नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर डी लग रहा है, इसको जो है चेक करना पड़ेगा, इसलिए इस क्वेश्चन को भी अभी छोड़ रहे हैं।
चालीसवां प्रश्न है, कार्बन क्रेडिट कार्ड के संबंध में वी ई आर का पूर्ण रूप क्या है? तो कार्बन क्रेडिट के संबंध में वी ई आर का पूर्ण रूप है voluntary emission reduction, option number B यहाँ पर सही हो जाएगा। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है? तो देखिए वनीकरण यानी कि एफोरेस्टेशन के द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि वनीकरण की प्रक्रिया किसके लिए आवश्यक है? तो वनीकरण की प्रक्रिया मिट्टी के संरक्षण के लिए आवश्यक है, यानी कि सॉइल कंजर्वेशन के लिए आवश्यक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे व्यापक मृदा अपरदन होता है? तो देखिए जो स्थानांतरण कृषि है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो होता है, जिसे हम झूम खेती कहते हैं, इसके द्वारा मृदा अपरदन जो है व्यापक रूप से होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, परत का क्षरण निम्न में से किसके परिणाम स्वरूप समतल भूमि पर होता है? तो भारी वर्षा के कारण जो है परत का क्षरण होता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के अनुसार कृषि वानिकी तंत्र मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? तो कृषि वानिकी तंत्र मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है फोर्टी सिक्स नंबर, वानिकी के संबंध में एफ ए ओ का पूर्ण रूप क्या है? तो फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन सही हो जाएगा, option number B. Forty seven number question है, निम्नलिखित में से क्या भारत की हरित क्रांति से संबंधित है? तो अधिक उपज देने वाले किस्म की जो बीज हैं ये हरित क्रांति से इनका संबंध है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी एट है, भारत में खेती के एक आदिम रूप झूमिंग को बेवर और दहिया कहा जाता है, कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश में बेवर और दहिया कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। उनचासवां प्रश्न है, भारतीय वन अधिनियम 1927 की किस धारा में वन बंदोबस्त अधिकारी की नियुक्ति का उल्लेख है? तो ये धारा चार में है, वन बंदोबस्त अधिकारी की नियुक्ति का उल्लेख, ऑप्शन नंबर सी चार में करेक्ट हो जाएगा। पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम वन में रहने वाली अनुसूचित जनजातियों और अन्य पारंपरिक वनवासियों के लिए भूधृति, आजीविका और खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करता है? तो ये सही आंसर हो जाएगा वन अधिकार अधिनियम 2006, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए इस वीडियो में हमने एक से लेकर पचास तक के प्रश्न देख लिए। जो हम अगला पार्ट होगा उसमें इक्यावन से लेकर सौ तक के सारे क्वेश्चन देख लेंगे, तो आपका पूरा जो है क्वेश्चन कवर हो जाएगा और आप जो है आसानी से मिला पाएंगे। देखिए पचास में से आपने काफ़ी मिला लिया होगा। अगर आपको वीडियो सही लगा हो तो वीडियो को जरूर शेयर करिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।